नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि pani ka matka कब खरीदना चाहिए, कौन से मुहूर्त में खरीदना चाहिए, कौन से दिन खरीदना चाहिए। दोस्तों, आजकल पहले की तरह लोग मिट्टी के घड़े रखने के बजाय पानी को पीने के लिए अपने घर में आधुनिक फिल्टर, फ्रिज और बोतलों में पानी रखते हैं। वास्तु की बात माने तो आपको घर में एक मिट्टी का घड़ा या सुराही जरूर रखनी चाहिए, जिससे कि आपके घर में खुशहाली आए और आपके सारे संकट दूर हो जाए। आपने देखा होगा कि गांव में लोग आज भी पानी भरने के लिए सुराही या फिर मिट्टी के घड़े का प्रयोग करते हैं। पानी से भरी एक सुराही घर में जरूर रखनी चाहिए और वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में पानी से भरा मटके रखने से धन की कभी कमी नहीं होती। कहते हैं कि अगर आपको किसी वजह से सुराही ना मिले तो मिट्टी का छोटा घड़ा रखना भी लाभदायक होता है। हमारे धर्मों में मंदिर के बाद जो दूसरा पवित्र स्थान है वह मटके का ही होता है। घर में मटका जहाँ रखा रहता है उस स्थान को हम पितरों का स्थान भी मानते हैं और वहाँ हम दीपक जलाते हैं और अगरबत्ती करते हैं। जिस स्थान में मटका रखा रहता है उस स्थान को परिंदा भी कहते हैं। मटका हमेशा रसोई घर के उत्तरी पूर्व कोण में ही रखना चाहिए। उत्तर दिशा को जल का देवता का दिशा माना जाता है। दोस्तों, जो मटका आप घर पर खरीद कर लेकर आते हैं उस मटके की वैलिडिटी एक ऋतु यानी कि चार महीने तक होती है। मटका हमेशा सोमवार या शुक्रवार के दिन से ही इस्तेमाल करना चाहिए। मान लीजिए आप गुरुवार को मटका घर लेकर आए हैं, फिर उसे शुक्रवार तक रहने दीजिए और शुक्रवार की सुबह में उसे पानी से साफ करके इस्तेमाल कीजिए। और मटका हमेशा सुबह करना चाहिए, शाम के समय में नहीं करना चाहिए। हमेशा घर में पानी से भरा हुआ मटका रखें। घर में मिट्टी के पानी से भरे घड़े के आगे दीपक लगाने से भी आर्थिक स्थिति ठीक रहती है। जितने भी आर्थिक कष्ट है वो दूर होते हैं। और मिट्टी के घड़े में पानी पीना या घर में मिट्टी के बर्तन रखना अत्यंत लाभदायक माना गया है। ऐसा करने से आसपास सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बना रहता है। घड़े के पानी पीने से बुध और चंद्रमा का प्रभाव शुभ होता है। यहाँ तक कि विज्ञान भी यह मानता है कि घड़े का पानी सेहत के लिए अत्यंत लाभकारी होता है। अगर घर में कोई व्यक्ति तनावग्रस्त है या मानसिक रूप से परेशान है तो आप उन्हें माटी के घड़े से किसी भी पौधे को पानी देने के लिए कहें तो उसे थोड़ी शांति मिलेगी। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना, जिससे कि आपको हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय श्री कृष्णा।